आज के हमारा इस वीडियो का टॉपिक है What is HRC Fuse and why it's so important मतलब की HRC Fuse क्या होता है और यह इतना जरूरी क्यों है दोस्तों आज का हमारा यह वीडियो काफी ज़्यादा छोटा बनने वाला है लेकिन यह वीडियो काफी ज़्यादा important है उन सभी लोगों के लिए जो कहीं पर electrical का work कर रहे है या फिर especially जो कहीं पर interview देने जा रहे है क्योंकि interview के अंदर भी आपसे कहीं बार HRC Fuse से जुड़े सवाल बूद ले जाते है इसमें सबसे ज़्यादा यही सवाल होता है कि HRC Fuse का इसमाल क्यों किया जाता है तो आखिर इस सभी सवालों का जवाब क्या है वो इस वीडियो के जान लेंगे तो वीडियो को start कर लेते हैं दोस्तो वीडियो की starting में सबसे पहले हम यह जान लेते है कि आखिर HRC Fuse की full form क्या होती है तो दोस्तो HRC की full form होती है High Rapturing Capacity अब इस High Rapturing Capacity का क्या मतलब है अगर आप यह जान जाओगे तो आप HRC Fuse को भी समझ जाओगे क्योंकि इसके full form से हम इसके uses को पता कर सकते है क्याकिर यह कहां पे लगाए जाता है तो अगर हम इसके full form को हिंडि में जाने तो High का मतलब हम सभी को पता है जादा होता है इसके बार में दोस्तो रैप्चरिंग इसका मतलब क्या होता है तो दोस्तो इस रैप्चरिंग का मतलब होता है हमारा तूटना या फिर फूटना जैसे के हम सभी को पता है Fuse क्या होता है अगर हमारे ज्यादा current flow होगा circuit में, तो हमारे फ्यूज है, ये fuse open हो जाएगा, मतलब इसके दिन्दका जो तार होता है, तो यही इस rapturing का मतलब होता है, इसका मतलब होता है तूटना, और last में लिखावा है capacity, इस capacity का मतलब होता है अगर हम इस HRC Fuse की full form का देखें, तो इसका मतलब होता है, जादा टूटने की शमता को जहलने वाला fuse, ये HRC Fuse होता है, तो जादा टूटने की शमता इससे आखिर मतलब क्या है, तो इसका मतलब काफी simple सा है, हम सबी को पता है, हमारे जो electrical के circuit होता है, हमारी जो electrical की wiring होती है वो दो भागों बटी होती है एक हो जाती है हमारे power circuit power wiring हो जाती है और second हो जाती है हमारा control circuit हो जाता है तो दोस्टों यह दो तरीक एक circuit हो जाता है अब हम सभी को पता है जो power circuit होता है वो power circuit के अंदर हमारे काफी ज़्यादा high amount में अम् preyChamp ाउडनर हो ना यहांवारtr जाने वाली आर्वाइब्यक के वायर है वह आनर की उसके अनर सुन थे कह अडर का कॉंड्र सठीट स्युन्土 की होता है काफी च्रिक्राइब। प्राइब एनधर टाय। धो जांड होता है यह काफी कम MPR में ही काम करते हैं तो दोस्तों जहां पर भी हमारे जादा MPR शम्ता वाला सरकीट है मतलब कि हमारे जो भी पावर सरकीट है उस पावर सरकीट के नहीं हम प्रेफर करते हैं कि हम वहाँ पे HRC Fuse का ही इसमाल करें और इसका नाम भी उन्हीं बातों को ध्यान में रखते ही बनाया गया है अब इसके बार में दोस्तों हम इस HRC Fuse के अंदर उप्योग होने वाले पावडर इसकी बॉड़ी किसकी बनी है इन सब को जान लेते हैं क्योंकि यह भी हमसे इंटर्यू में काफिया और पूछ ले जाता है फिर उसके बाद में हम नॉर्मल फ्यूज और HRC Fuse में क्या अंतर होता है वो भी हम जान लेंगे सबसे पहले अगर हम इसकी बॉड़ी की बात करें क्याकि HRC Fuse की बॉड़ी किसकी बनी होती है HRC Fuse के दर वह जो वायर होता है वो वायर्ट होता है मतलब Fuse का Element होता है उसके साथ में यहाँ पे कई सारे पाउड़ को 費ल क्या जाता है तो आखिर वह सब्सेटान हो सकता है मार्बल का भी कहा जाता चौक का क्या कहता है मतलब कि हमारे कई तरीकी कि powder количество द्रीकम के इसमाल हो सकते है लेकिस सबस्क्याधर जो इसमाल कहाता है silica sand मतलब silica की rate का तो इस बाード का आपको दियान रखना है hrc fuse जो powder होते है वो silica sand ज्यादा मात्रा में होता है और जो body होती है, वो होती है हमारी siramik की, मतलब चीनी मिट्टी की इसके बार में दोस्तों next जी जाएती है, जो fuse element है वो fuse element किसका बना होता है मतलब कि इसके अंदर जो fuse का तार है, वो तार किस चीज का है मतलब जो metal है, अंदर जो metal होगा, वो metal किस चीज का है तो दोस्तों HRC fuse के अंदर का metal, ज्यादा कर silver या zinc का होता है इसके लोग किसी-किसी HRC fuse के अंदर हमारे copper का भी इसमाल किया जाता है बहुत इक कम HRC fuse ऐसे होते हैं, जिसमें aluminum का इसमाल किया जा रहा हो तो ज्यादा कर हमारे जो HRC fuse होते हैं, वो silver, zinc या फिर copper के ही होते हैं तो दोस्तों अभी तक हमने यह तो जान लिया, कि अकि HRC fuse काहा लगाए जाता है और सासर HRC fuse को बनाने के लिए कि इन-किन चीजों का उप्योग लिया जाता है लेकिन अब इन सभी के बार में हम next थोड़ा यह जान लेते हैं कि आकि जो HRC fuse है, वो हमारे normal fuse से कितना अलग है इन दोनों में मुख्यत है, क्या अंतर होता है दोस्तों यह है जो HRC fuse है और यह है जो normal fuse है इन दोनों में कुछ ज़्यादा vicious अंतर नहीं होता है लेकिन इसमें एक ही ऐसा difference है जो कि काफ़ ज़्यादा matpun है क्या difference है, तो दोस्तों हम example से समल लेते हैं हम यह माल लेते हैं कि हमने यहाँ पर एक motor को चला रगा है यह मेरी एक motor है, यह motor मैं माल लेता हूँ कि मेरी 5 ampere current को लेती है अब मैं क्या करता हूँ, दोस्तों सेम ऐसी motor 5 ampere वाली यहाँ पर भी लगा रहेता हूँ तो मैंने यहाँ पर 5 ampere की यहाँ पर भी motor लगा ली अब एक को current जो दिया है, वो HRG fuse के दवार दिया है यह मैंने HRG fuse के दवार दिया है दूसरी जो motor है, इस motor को current दिया है, वो normal fuse के दवार दिया है अब दोस्तों जब हम इस motor को start करेंगे तो in case कभी ऐसा होता है, हमारी जो motor ही 5 ampere ज्यादा current लेन लग जाती है जैसे 7 ampere लेन लग जाती है या फिर इससे ज्यादा 8-9 ampere लेन लग जाती है HR सी fuse की बात करे तो HR सी fuse के अंदर क्या होता है जैसा कि मैंने आपपो बताया था hätte इस के अंदर हमारा एक powder भर आ जाता है नवर का सा होता है, silica sent का होता है क्या होता है Pamala लेता है कि अमारी पहली motor को मने start किया अब यह motor 5 ampere से ज्यादा current लेन लग गई हमने फ्यूज तो यहां पर 5 इंपर कहीं लगा रहा है यह जो हमारी मोटर है यह मोटर हमारी 6-7 इंपर लगए यह जो मोटर ज्यादा करेंट ले रही है कुछ सेकंड के लिए ले रही जैसे 2-3 सेकंड के लिए लगए तो उस समय क्या होगा हमारा जो यह है HRC fuse है यह HRC fuse ब्रेक ही नहीं होगा मतलब तूटेगा नहीं यह ज़्यादा इंपर जाने पर भी क्यों नहीं ब्रेक हुआ यह ब्रेक नहीं हुआ है हमारी इस पाउडर की मलस से अब यहाँ पर कहीं लोग है मनमे एक और कोशन काफी ज़्यादा यह है आ रहा होगा कि हमारा fuse सो ब्रेक हो जाना चाहिए जैसे ज़्यादा एंपर 5 से 5.5 एंपर भी जाना तो भी हमारा ब्रेक हो जाना चाहिए ज़्यादा गरम होगा तब वो तूड़ जाता है तो यही चीज होती है हमारे fuse के अंदर भी है तो इसके अंदर जो हम पाउडर यूज करते है न हर्ची फ्यूज में यह फ्यूज का पाउडर हमारे जो वायर है इस वायर को जल्दी गरम नहीं होने देता मतलब कि थोड़ जल्दी गरम नहीं होगा जैसे इसमें 5 एंपेर से जादा 7 एंपेर भी चले गया लेकिन फिर भी कुछ समय तक गरम नहीं हुआ तो इसी कारण से हमारे जो वायर है यह जल्दी नहीं टूटा तो यही चीज होती है हमारे HRC fuse के अंदर जो पाउडर होता है यह पाउडर हमा जल्दी हीट अप हो जाता है और हीट अप होते ही हमारे यह जल्दी से ब्रेक भी हो जाता है अब आपको यह है तो समझ में आगया है कि हमारे HRC fuse जल्दी से ब्रेक के नहीं हुआ अब हम सबी के मन में जो सवाल था कि आखिर हमारा fuse तो ब्रेक हो जाना चाहिए न यही तो हमको चीए कि हमारा 5A का हमने fuse लगा रहा है तो 6A जाती हमारा ब्रेक हो जाए तो दोस्तों बिल्कुल सही है हमारा fuse 6A पर ब्रेक हो जाना चाहिए लेकिन क्या होता है हमारे electrical के अं नर्मल समय में current लेती है तो अगर हमने यहाँ पर हमारी इस motor के लिए 5A के लिए normal fuse को लगा रखा होगा तो वह ता हमारा फटाफट से ब्रेक हो जाएगा पर अगर हमने HRC fuse को लगा रखा होगा तो वह हमारे कुछ समय तक extra current को जहलता है जो powder होता है powder हमारे थोड़े समय त होता है तो यही फायदा मिल जाता है इसलिए आप देखेंगे कि कभी भी हम जो motor होती है उस motor पर हम normal fuse को इसमाल नहीं करते हैं वहाँ पर हम HRC fuse का ही इसमाल करते हैं और अगर आपको motor पे normal fuse को लगाना होगा तो normal fuse कैसे लगाएंगे आप उसकी interest current के साब से अब जैसे मेरी motor पर नॉर्मल समय 5A लेती है पर उसका interest current है वो है हमारा 15A तो आप क्या करेंगे अब इस 5A की motor पर 15A का fuse लगाएंगे तो अगर हमने इस 15A के fuse को इस motor पर लगा दिया तो जब हमारी motor overload होगी और ज्यादा समय तक ज्यादा एंपर current लेगी यानि कि 12-13A current ले लगे तो उस समय में तो हमारे fuse break ही नहीं होगा तो इसलिए हम क्या करते हैं यहां पर HRC fuse का इसमाल करते हैं यह हमारे कुछ समय तक 10-12 सेकंड तक हमारे जो temperature को heat up नहीं होने देता हमारे जो powder ही powder उसको heat नहीं होने देता जिसके कारण हमारे जो HRC fuse है वो इंडरस current को आसानी जेल लेता है जि सब्सक्राइब कर लिए आज के लिए इतना ही धन्यवाद